किसान भाइयों, स्क्रीन के ऊपर आप जितने भी इमेजेस देख रहे हो, टमाटर की फसल के अंदर यह जो नए कलर के नए आकार के जो भी स्पॉट आ रहे हैं अलग अंदर से भी आप यहाँ पे इमेजेस देख सकते हो कि यह एक चित्र विचित्र रूप से एक नया डिसीज आपके फसल के अंदर आया है। जी हाँ, इस एक नए रोग की शुरुआत है या फिर यह वायरस है, ये सभी जानकारी साइंटिफिकली तरीके से आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले। तो इतनी ईमानदारी से हम आपके लिए वीडियो बना रहे हैं तो एक ईमानदारी से लाइक भी बनता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। आखिर यह नया रोग कौन सा है और उपाय क्या है। सबसे पहली बात क्या होती है ये समझ लो। कुछ लोग इसको देखते ही क्या कह रहे हैं कि भाई ये जो है ना, ये अंदर की तरफ काला काला रंग का जो भी फंगस दिखाई दे रहा है, ये है आपका वायरस, टमा टोमेटो का Plastic virus. ठीक है, इसको Plastic virus से न, कुछ लोग पहचान रहे हैं और इसने हमारे महाराष्ट्र के अंदर दो साल पहले बहुत तबाही मचा दी थी। अभी एक, एक दो साल से कुछ शान शान था, फिर से अभी ये नासिक में हमारे यहाँ पे आ चुका है, महाराष्ट्र में अभी हमारे जिले में चालू हो गया है। तो ये जो टमाटर के अंदर ये जो नया रोग दिखाई दे रहा है, तो इसको कुछ लोग Plastic virus कह रहे हैं, लेकिन साइंटिफिकली कोई भी नहीं कह रहा है। ये बात आपको अच्छे से समझ लेना चाहिए। तो आखिर में यह चीज क्या हो सकती है, प्रूफ के साथ बोलने वाले हम। तो यहाँ पे आपको एक बात समझ लेनी चाहिए कि आ, यार देखो, हम क्या करते हैं, ऐसा डायरेक्ट कुछ भी रोग देखा और उसको नाम दिया, ये गलत चीज होता है। Plastic virus भी हो सकता है, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ कि भाई ये वायरस नहीं हो सकता है, लेकिन उसके पीछे भी रीजन होना चाहिए कि इन इन पैरामीटर्स के कारण ये भी हो सकता है। तो क्या हो सकता है मैं मेरी तरफ से भी बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे कुछ रोग अगर हमसे कंट्रोल नहीं होता है तो हम क्या कहते हैं कि यार ये तो वायरस है, थ्रिप्स कंट्रोल नहीं हुआ तो ये तो वायरस है, ऐसा भी होता है। तो हर चीज ऐसा डायरेक्टली नहीं कहा जा सकता है। तो मेरे हिसाब से अभी जो हमने जो ये जो टमाटर के ऊपर अभी ये जो काले काले धब्बे दिखते थे पहले वाले, तो प्योर ब्लैक कलर के धब्बे, बड़े बड़े वाले धब्बे देखते थे, तो हम उसको क्या कहते थे, लेट ब्लाइट कहते थे। लेकिन यह जो वायरस जिसे हम कह रहे हैं, इस वायरस के अंदर जो भी काले धब्बे दिखाई दे रहे हैं वो तो ना ही पीले रंग के, मतलब ना ही पूरी तरफ से अर्ली ब्लाइट है, ना ही पूरी तरफ से आपका आ, काला काले रंग का है, मतलब प्योर ब्लैक भी नहीं है, दोनों कलर का मिक्सचर है, मतलब पीला और काले रंग का मिक्सचर इस स्पॉट के अंदर दिखाई दे रहा है। और इसे इसीलिए इन्होंने बीच वाला नाम दिया है Plastic virus. तो क्या ये सचमुच Plastic virus है या नहीं, हो भी सकता है, ऐसा नहीं कि हम अपना ही चला रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है, तो वो भी हो सकता है, लेकिन एक दूसरी संभावना भी है जिनके बारे में अभी हम जान लेते हैं। तो सबसे पहली संभावना आप जान लीजिए। अगर पहले तो ये बात मान लेते हैं कि चलो मान लिया कुछ देर के लिए कि ये Plastic virus है, तो Plastic virus है तो अहमदनगर जिले में अहमदनगर जिले में अभी उसका नाम भी बदल चुका है, सॉरी मेरे को मेंशन करना, कमेंट में दबा के मेंशन करना उसका जिले का नाम। तो उस जिले में क्या हुआ, दो दो साल पहले तो ये आया था, लेकिन अभी उसका प्रमाण बहुत कम हो चुका है उस एरिया के अंदर, अभी हमारे जिले में आ गया है। तो अभी ऐसा क्यों हो गया, आगे पीछे बढ़ क्यों रहा है? मतलब आपको पता है वायरस एक बार चालू हो गया तो हर साल आ, आता ही आता है, थोड़ा बहुत तो हमें दिखता ही दिखता है, लेकिन अभी अचानक से बंद क्यों हो गया? तो मेरे हिसाब से वायरस अगर हुआ तो वायरस एक हमारे फसल के अंदर एक ऐसा मेहमान है जो कि जाने का नाम नहीं लेता है, एक बार आया सो आया, एक बात हो गया। दूसरा बात क्या हो गया कि अगर ये वायरस है तो ये हर साल या फिर फसल में हर साल थोड़ा बहुत तो दिखना चाहिए, एकदम अचानक से दिखता है, अचानक से गायब होता है, ऐसा होता क्यों है? तो यह और दूसरी एक बात हो गया कि अगर यह वायरस है तो ये बारिश के मौसम को छोड़कर, मेरा सवाल है यहाँ पे, बारिश के मौसम को छोड़कर आपके गर्मी के और ठंड के दिनों में क्यों नहीं दिखता है? इसका जवाब चाहिए मुझे। अगर ये वायरस है तो भाई ये वायरस का कोई ऐसा क्लाइमेट नहीं होता है कि भाई फंगस के जैसे पाउडरी मिल्ड्यू ऐसे ही सिचुएशन में आता है, आपका डाउनी मिल्ड्यू बारिश के मौसम में आता है, ऐसा वायरस का कोई चीज़ नहीं होता है। सब चीज़ आप अच्छे से समझ लो कि ये सिर्फ बारिश के मौसम में यह स्पॉट दिखता है, एक बात अच्छे से समझ लो। जैसे कि हमारा थ्रिप्स का, सॉरी मिर्च का वायरस है, मिर्च का वायरस हमें पूरे साल भर में दिखाई देता है, चाहे वो बारिश का मौसम हो, ठंड का हो, चाहे गर्मी का हो। तो ये वायरस है तो भाई साहब ये पूरे साल क्यों नहीं दिखता है, ये सवाल है मेरा। तो बारिश के मौसम में ही दिखता है। तीसरा पॉइंट क्या है, तो अगर ये वायरस नहीं है तो क्या चीज है, क्या हो सकता है, ये बता सकता हूँ। मैं श्योर तो नहीं हूँ क्योंकि मेरे पास ना कोई इंस्ट्रूमेंट है ना कोई बड़ी लेबोरेटरीज है रिसर्च करने के लिए, लेकिन अंदाजे से हम परफेक्ट जा सकते हैं क्योंकि जिस अंदाजे से हमने पहचाना कि भाई ये वायरस है तो ये हर साल आना चाहिए, ये वायरस है तो ये सिर्फ बारिश के मौसम में क्यों आता है, बाकी के मौसम में क्यों नहीं आता है, जिस अंदाजे से हम ये बात कर रहे हैं उसी अंदाजे से मैं बात कह सकता हूँ कि ये ये जो आपको ऊपर की तरफ जो स्पॉट की शुरुआत दिखती है, ये जो आपको एक धब्बा दिखाई देता है टमाटर के ऊपर, हमने इसका भी प्रैक्टिकल कर लिया कि ये शुरुआती वाली जो अवस्था होती है ना ये टमाटर के अंदर, इस आ, जिसको नाम दिया गया है Plastic virus, शुरुआती वाली अवस्था में यह सिर्फ आपके टमाटर के छाल के ऊपर ही दिखता है, अंदर की तरफ नहीं होता है। हमने खोल के भी देख लिया, अंदर की तरफ कुछ भी नहीं है। लेकिन जैसे जैसे ही इसको ज्यादा दिन होने लगते हैं, ये अंदर की तरफ ऐसे छाल के अंदर की तरफ ऐसा गोल गोल फिरता हुआ दिखता है, ऐसे गोल रिंग जैसा दिखता है।
तो ठीक है, तो हर एक चीज़ वायरस नहीं होती जो हमारे कंट्रोल में नहीं आती है, मतलब कोई चीज़ कंट्रोल में नहीं आया तो वो वायरस हो गया, ऐसा चीज़ नहीं हो सकता है। तो यह चीज़ आखिर में है क्या? तो ये चीज़ मेरे हिसाब से एक प्रकार का फंगस भी हो सकता है, और वायरस है तो वायरस के लिए भी क्या करना है ये बात मैं बता देता हूँ। तो पहली बात मान लेते हैं ट्रीटमेंट का, अभी जान लेते हैं, आपको ज़्यादा इंतजार नहीं करते। और भाई इतना ईमानदारी से और सोच विचार करके कुछ भी हवाबाजी नहीं करते, हमने कुछ ऐसा डायरेक्ट चालू नहीं किया, हाँ भाई ये Plastic virus है, ऐसा करो वैसा करो, ये यहाँ से स्टार्ट नहीं किया। हमने कुछ सवाल भी डाले जो कि जिनके भी आंसर मिलने चाहिए, और साथ ही साथ ये दो संभावनाएं हो सकती है और उसके ऊपर ट्रीटमेंट है। तो भाई इतना मेहनत करते हैं आपके लिए, ये चीज़ें एक रात में नहीं मिलता है, इसके लिए बहुत दिमाग चलाना पड़ता है, और इसको भी फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं। तो भाई लाइक और शेयर बनता है, वीडियो होने के बाद कंप्लीट देखने के बाद शेयर जरूर करना। तो चले, तो इसका ट्रीटमेंट भी जान लेते हैं। अगर ये वायरस है तो हमने एक बढ़िया वाला विरुसाइड देखा है, तो आपको क्या करना है, एक महीने में एक बार आपको ब्लू कॉपर का ड्रेंचिंग रखना है कंपलसरी, प्रिवेंटिव के तौर पर रहने दो, कोई टेंशन नहीं, बारिश के मौसम में खासकर ब्लू कॉपर आपको एक किलो एक महीने के अंतराल से एक एकड़ के लिए देना है, ठीक है, ड्रेंचिंग में से देना है, नीचे में, नीचे से बोल रहा हूँ, ठीक है। और हाँ, इसे अगर फ्लावरिंग स्टेज में ड्रेंचिंग भी किया, ऊपर फ्लावरिंग और जमीन के अंदर डाल भी दिया, कोई दिक्कत नहीं होने वाली, आप बेझिझक कर सकते हो। ये पहला पॉइंट हो गया। सेकंड पॉइंट हो गया, ये वायरस के लिए अगर वायरस हुआ तो की बात है। और हाँ, वेजिटेटिव ग्रोथ के अंदर कुछ आपके प्रिवेंटिव के तौर पर कॉपर के, कॉपर हाइड्रोक्साइड हो गया, ब्लू कॉपर हो गया, कॉपर ऑक्सीक्लोराइड, वही वाली चीज़ है, तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हो प्रिवेंटिव के तौर पर। तो एक बात हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे अभी हम जान लेते हैं कि ये जो फंगस है, मेरे को लगता है कि ये फंगस भी हो सकता है। तो ये ब्लैक कलर, धुंधला सा ब्लैक कलर दिख रहा है और पीला रंग का थोड़ा सा शेड आ रहा है। तो शेड आने की वजह ये भी हो सकती है कि टमाटर के अंदर भी एक पिगमेंट्स होते हैं जो कि येलो कलर लाने की क्षमता रखते हैं, तो वो उस पिगमेंट्स के कारण और ये फंगस का मिक्सचर के कारण, काले रंग के मिक्सचर के कारण एक ऐसा कलर भी दिखता, दिख रहा होगा जो कि हमारे लेट ब्लाइट का जैसे ही होता है। तो आपको सिंपल वाली एक चीज करनी है कि अगर ऐसा धब्बा आपको दिखाई दे तो मेरे हिसाब से आप करजेट का फ्लावरिंग हुआ तो करजेट नहीं चलेगा, ये फ्लावर ड्रॉपिंग करेगा, तो करजेट की जगह आप इक्वेशन प्रो का इस्तेमाल कर सकते हो। इक्वेशन प्रो का एक स्प्रिंग निकाल लेना अगर ये स्पॉट दिखाई दे तो, या फिर इक्वेशन प्रो भी आपके एरिया में नहीं मिल रहा है तो आप धनुका का किरारी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। किरारी थोड़ा महंगा जाएगा, ये एक बात है। और हाँ, अगर बारिश रात का हो रहा है, मतलब रात की बारिश ज़्यादा हो रही है, आपको पता है कि भाई अभी बारिश चालू होने वाली है, अगर इस चीज़ के लिए प्रिवेंटिव में स्प्रे डालना चाहते हो तो आप जैम्प्रो भी इस्तेमाल कर सकते हो। इन सभी के ऊपर वीडियो बन चुके हैं, आप उन वीडियो के अंदर इसके डोसेस देख सकते हो। तो जैम्प्रो का भी इस्तेमाल आप प्रिवेंटिव के तौर पर इस समस्या के लिए कर सकते हो। तो मेरे हिसाब से किसी भी रोग को कोई भी अनुमान के ऊपर पहुंचने से पहले कुछ इन चीज़ों का भी एक सो इसके बारे में पहले रोग क्या है उसके बारे में सोचना चाहिए, फिर सॉल्यूशन के बारे में सोचना चाहिए। तो भाई जानकारी सचमुच दिल से अच्छी लगी हो तो दिल से लाइक भी कर दो और दिल से शेयर भी करोगे ईमानदारी के साथ, तो भाई ईमानदारी के साथ इससे भी दस गुना बढ़िया वाली जानकारी आपके लिए हाजिर है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।